आज हम आपको हैदराबाद में हुए एक ऐसे किस्से के बारे में बताएंगे जहां एक पाकिस्तान की एक I S I agent ने इंडिया की सीक्रेट मिसाइल इंफॉर्मेशन बाहर निकलवाने के लिए drdo में काम करने वाले एक एम्प्लॉय को फेसबुक के जरिए शादी और प्यार का प्रॉमिस देकर honey trap में फंसाया। और honey trap में D R D L का इंजीनियर ऐसा फंसा कि उसने इंडिया की बहुत ही confidential missile and security related information उसका दिल जीत लेने वाली और फेसबुक फोटोज में सुंदर सी दिखने वाली इंडियन ब्रिटिश लड़की यानी एक पाकिस्तानी I S I agent को दे दी। हैदराबाद में drdo की है रिसर्च एंड डेवलपमेंट लेबोरेटरी, जिसे D R D L कहते हैं। यहां से एक लैब इंजीनियर को पुलिस ने अरेस्ट किया है। लैब इंजीनियर पर कंट्री के मिसाइल प्रोग्राम्स की important yet super confidential information एक पाकिस्तान के जासूस के साथ शेयर या लीक करने का इल्जाम है। तेलंगाना पुलिस ने बताया कि इंजीनियर मेनली ब्रिटेन की एक डिफेंस जनरल में काम करने वाली लेडी के साथ रिलेशनशिप में था। तेलंगाना पुलिस ने यह भी बताया कि इंजीनियर का नाम दुक्का मल्लिकार्जुना रेड्डी है। रेड्डी विशाखापट्टनम से बिलोंग करता है और रेड्डी आर सी आई में मौजूद D R D L के एडवांस नेवल सिस्टम प्रोग्राम में एज एन इंजीनियर पोस्टेड था। मल्लिकार्जुना रेड्डी को पुलिस ने इंटेलिजेंस के साथ ज्वाइंट प्रोग्राम चला के उसके घर से अरेस्ट किया। अब इसकी शुरुआत कैसे हुई? पाकिस्तानी I S I agent ने इंडिया के डिफेंस इंजीनियर को honey trap में कैसे और क्यों फंसाया और इंजीनियर मिसाइल प्रोग्राम की कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन पाकिस्तानी हसीना को देता रहा और पकड़ा कैसे गया, आपको सब बताते हैं। लेकिन आपने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है क्योंकि ऐसा कंटेंट हम लेकर आते ही रहते हैं। रेड्डी मार्च दो हज़ार अठारह में अपने दो साल के एक्सपीरियंस के बाद drdo में आ गया। रेड्डी को डिफेंस लेबोरेटरी के बालापुर हैदराबाद कॉम्प्लेक्स में पोस्टिंग मिली और रेड्डी ने अपने फेसबुक अकाउंट पे अपनी न्यू drdo ज्वाइनिंग के बारे में सब इंफॉर्मेशन डाल दी। पूरे दो साल बाद मार्च दो हज़ार बीस में रेड्डी के पास नताशा राव के नाम से एक फ्रेंड रिक्वेस्ट आती है। सिलसिला बातों से शुरू होता है और वॉइस, ऑडियो एक्सचेंज और कई पर्सनल चीजों पर पहुंच जाता है। और नताशा जो कि यू के की डिफेंस जनरल में काम करती है, वो यू के आने से पहले अपने फादर जो कि इंडियन एयरफोर्स में एज एन ऑफिसर काम करते थे, उनके साथ पहले बेंगलुरु में रहती थी। नताशा और रेड्डी दोनों में इतना प्यार हो जाता है कि दोनों शादी की भी प्लानिंग कर लेते हैं और धीरे धीरे ये प्यार एक ऐसा honey trap बन जाता है कि रेड्डी मिसाइल और डिफेंस से रिलेटेड बहुत सी चीजें जैसे कि डॉक्यूमेंट्स और फोटोज सब कुछ नताशा को फॉरवर्ड करनी शुरू कर देता है। पुलिस के अकॉर्डिंग जब रेड्डी की नताशा के साथ हिस्ट्री को खंगाला गया तो यह भी पता चला कि रेड्डी ने ऑनलाइन गर्लफ्रेंड नताशा को अपनी पर्सनल बैंक डिटेल्स भी फॉरवर्ड की हुई है। हालांकि ट्रांजैक्शंस को लेकर पुलिस ने कोई इंफॉर्मेशन नहीं रिलीज की। मार्च दो हज़ार बीस से दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक फेक ब्रिटिश इंडियन लड़की नताशा राव और रेड्डी का ऑनलाइन प्यार ठीक चल रहा था कि रेड्डी को अचानक नताशा पर शक हुआ और वो भी तब जब नताशा ने अपना नाम फेसबुक से चेंज करके सिमरन चोपड़ा रख लिया।
अभी दो हज़ार बाईस के जून में जब इंटेलिजेंस अथॉरिटीज को पक्का हो गया कि देश की सिक्योरिटी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन लीक हुई है, तब जून दो हज़ार बाईस में रेड्डी को अरेस्ट कर लिया गया। रेड्डी पर I P C का आर्टिकल चार सौ नौ, जिसमें क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट और ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट उन्नीस सौ तेईस जैसे अलग अलग आर्टिकल्स के बेसिस पे केसेस किए गए हैं। पुलिस ने उसके पास से दो मोबाइल फोन, सिम कार्ड और एक लैपटॉप भी सीज किया है। वैसे आजकल इंटरनेट पर कई लोग किसी फेक बट लेजिट दिखने वाले अकाउंट से अट्रैक्ट होकर ऐसे काम कर जाते हैं जिसके कॉन्सिक्वेंसेस के लिए वो खुद भी रेडी नहीं होते। हम सबको लाइफ में अटेंटिव रहने की बहुत नीड है। आप सब सेफ रहिए, इंटरनेट पर मिलने वाले लुक्रेटिव ऑफर से बच कर रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलना। वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर दो। ऐसी कई और स्टोरीज भी है, हम आपके लिए बस जल्दी ही लाते रहेंगे। I am Dinesh Bajaj and you are watching the Top Rupee.